हेलो वीडियो गुरु में आपका स्वागत है और आज का जो सेशन है वो एक बार फिर से जो है वो कोडिंग पे बेस्ड है। और अब कोडिंग का एक और पैटर्न जो आपके एग्जाम में, आपके एसएससी एग्जाम में, बैंक एग्जाम में आता है, उसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। और इस सेक्शन में जो भी हम लोग देखेंगे वो क्वेश्चन फ्रीक्वेंटली एसएससी एग्जाम में, इनफैक्ट बैंक एग्जाम में भी पूछा जाता है। इन क्वेश्चंस को करने के लिए बेसिकली जो हम लोग आज कोडिंग करने वाले हैं उनके लिए हमें कुछ नहीं, बहुत सिंपल सा होता है, बस उस पर प्रैक्टिस करने की जरूरत होती है ताकि आपकी स्पीड जो है वो मेंटेन हो पाए। अब जरा देखते हैं हम लोग करने क्या वाले। कोडिंग एंड डिकोडिंग है। टाइप की बात करें तो टाइप जो है दैट इज सब्स्टिट्यूशन। हम लोग क्या करने वाले हैं? सब्स्टिट्यूशन कोडिंग करने वाले हैं। तो आइए चलते हैं सब्स्टिट्यूशन में। एक चीज देख लेते हैं, यहां पे लिखा हुआ नंबर और सिंबल और number substitution of letter of word, मतलब एक वर्ड के लेटर्स का सिंबल सब्स्टिट्यूशन या फिर नंबर सब्स्टिट्यूशन किया जाता है। इसी तरीके से एक होता है जहां पे पूरे पूरे वर्ड के आ, सेंटेंस के वर्ड को सब्स्टिट्यूट किया जाता है किसी पर्टिकुलर ग्रुप ऑफ अल्फाबेट से, उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। आइए चलते हैं पहले तो यहां पे सिंबल और number substitution of letter of word. यहां पे देखेंगे जो सामान्य रूप से क्वेश्चन हमारे एग्जाम में बनते हैं वो एक तो आपके सामने स्क्रीन पे दिख रहा होगा, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन होगा, लेकिन कई बार चूंकि हम लोग इसके बारे में फोकस नहीं कर रहे होंगे तो हमें दिक्कत हो जाएगी, मींस हम गलत कर देंगे। अब यहां पे देखते हैं क्या लिखा हुआ, if watchman is manager, manager is clerk, clerk is a teacher, teacher is principal, principal is student, then who teaches. अब तो जहन में आते कि भाई हु टीचेस, तो उसका मतलब ये हुआ कि भाई जो टीचर होता है वही हमें पढ़ाता है, लेकिन यहां पे कोड किया गया है, सब्स्टिट्यूट किया गया है। मतलब यहां पे कह रहे हैं वॉचमैन इज मैनेजर, मतलब जो भी वॉचमैन होगा उसको हम मैनेजर कहेंगे, जो मैनेजर होगा उसको क्लर्क कहेंगे, क्लर्क होगा उसे हम क्या कहेंगे, टीचर कहेंगे, और टीचर जो होगा उसे प्रिंसिपल कहेंगे, और प्रिंसिपल को क्या कहेंगे, स्टूडेंट कहेंगे। हमेशा ध्यान रखना ऐसे क्वेश्चन में गलती हम लोगों से कहां पे हो जाती है। जैसे यहां पे आपको जो पूछा गया हु टीचेस, तो कौन पढ़ाता है, तो समझ में आता है टीचर। आप देख लेते हैं टीचर किससे सब्स्टिट्यूट किया गया है, यहां पे लिखा हुआ टीचर इज प्रिंसिपल। टीचर कौन है, प्रिंसिपल है, मतलब टीचर इज कॉल्ड प्रिंसिपल, आप ऐसे कह सकते हो। तो who teaches, I say principal teaches. तो कोड लैंग्वेज में जब इसे बोला जाएगा तो बोला जाएगा जो प्रिंसिपल है वो टीच करता है। कभी भी ध्यान रखें ऐसे क्वेश्चन में ऐसा ना सोचिएगा टीचर जो है वो टीच करता है तो टीचर क्या है, प्रिंसिपल है, और प्रिंसिपल जो है वो स्टूडेंट है, इसका मतलब स्टूडेंट टीच करता है, ऐसा दिमाग में नहीं आना चाहिए। बात समझना, उसके जस्ट नेक्स्ट वाले एलिमेंट को ही आप उसका सब्स्टिट्यूट कंसीडर करेंगे, इस बात को अपने जहन में बैठा लीजिए।
जैसे यहाँ पे पूछा गया हु टीचेस, तो हमारे जहन में आया टीचर, और टीचर को हम लोग सब्स्टिट्यूट किससे कर रहे हैं? According to the question principal से। इट मींस जब हम कोड लैंग्वेज में बोलेंगे तो हम बोलेंगे पढ़ाता कौन है? प्रिंसिपल पढ़ाता है। तब यहाँ पे हमारा ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इतनी बात समझ में आई? तो ये तो एक टाइप रहा। अब इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन आपके सामने रखता हूँ, इस क्वेश्चन को वीडियो पॉज करिए और क्विकली आंसर करिए। चलिए सॉल्यूशन पे आते हैं। इसमें कह रहे हैं paper is leaf, paper जो है वो लीफ है, leaf is a plant, plant is green, green is blue, blue is orange, then what is colour of a sky. अब स्काई का कलर क्या होता है? ब्लू होता है। अब ब्लू को सब्स्टिट्यूट किससे किया गया है? ऑरेंज से। यहाँ पे देखें नीले को किससे सब्स्टिट्यूट किया गया है? ऑरेंज से। तब जब कोड लैंग्वेज में आपको बताना होगा what is colour of sky, आसमान का कलर क्या है, तब ब्लू नहीं बोलेंगे। उस कंडीशन में ब्लू का जो सब्स्टिट्यूट होगा जो कि ऑरेंज है इस कंडीशन के अकॉर्डिंग, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ऑरेंज हो जाएगा। That is option number 3। इतनी बात समझ में आई? तो ये तो एक टाइप का सब्स्टिट्यूशन हो गया। अगले टाइप के सब्स्टिट्यूशन पे हम लोग आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं, ये एक क्वेश्चन है जिसमें एक वर्ड आपके सामने रखा गया है और उसके अल्फाबेट्स को सब्स्टिट्यूट किया गया है किसी पर्टिकुलर नंबर से। बहुत सिंपल सा है, लिखा हुआ if university is coded as is this like 7213948156, how can trustee be written in that code language. यदि यूनिवर्सिटी को लिखा जाता है 7213948156, तो ट्रस्टी का कोड, अ, क्या बनेगा उसी लैंग्वेज में। अब ट्रस्टी को हमें कोड करना है तो सीधे देखेंगे ये जो अल्फाबेट्स है ना, ये अल्फाबेट्स इसमें आपको कहीं ना कहीं मिल जाएँगे और जो क्रम है वही क्रम रहेगा। लाइक यू के लिए 7 हो जाएगा। जैसे अगर हम लिखें यूनि, यूनिवर्सिटी लिख लिया ना, अब इसका कोड लिखते हैं 7 2 1 3 9 4 8 9 4 8 1 5 6 1 5 6। अब देखो इसका मतलब यू के लिए ये है, ये इसके लिए, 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 इसके लिए। अभी पुष्टि कैसे करेंगे? पुष्टि मतलब वेरिफिकेशन कैसे करेंगे कि ये सभी का कोड वैसे ही है। कॉमन एलिमेंट देखो आई, आई दो बार है ना, और आई के नीचे 1 ही लिखा हुआ है, हर बार 1 लिखा हुआ है आई के नीचे। इसका मतलब ये हुआ कि आई का कोड कॉमन होने की वजह से, और दो बार आई आने की वजह से आई को कोड किया गया क्या 1 से। अब यहाँ पे ट्रस्टी पूछा गया तो trustee T R U S T Y लिखा ना, तो टी के लिए हम लोग देखेंगे यहाँ पे कितना लिखा हुआ है, दैट इज 5। आर के लिए हम लोग इसमें देख लेंगे 4, और फिर यू के लिए 7, एस की अगर हम लोग बात करें दैट इज 8, और टी के लिए अगेन फाइव लिखेंगे और वाई का जो है वो सिक्स लिखेंगे। अब हम आप लोग हम लोग अपने ऑप्शंस की तरफ चलेंगे। ऑप्शन नंबर वन देखें five four seven eight five six, यहां पे देखें ऑप्शन नंबर वन जो है वो मैच कर रहा है, ऑप्शन नंबर वन मैच कर रहा है ना, five four seven eight five six. तो ये एक प्रकार का जो कोडिंग है ये भी सब्स्टिट्यूशन कोडिंग के अंदर ही आता है। अब इसी के एक्सटेंशन की तरफ चलते हैं। एक्सटेंशन मतलब थोड़ा सा इससे अपर लेवल के क्वेश्चन पे। तो ये देखिए, ये आपका जो एक्सटेंशन क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में देख सकते हैं in a certain code language Mayank is coded as one seven five seven three four, ऐसा लिखा हुआ है। और एक और वर्ड दिया गया rank is coded as two seven three four, then what will be code for Karan. अब सोचने वाली बात यह है कि आपके दिमाग में आएगा कि नॉर्मल जो क्वेश्चन होता है हो सकता है उस तरीके से किसी लॉजिक पे कोड किया गया हो। अब ये आइडेंटिफाई कैसे होगा? जब तक आइडेंटिफाई नहीं होगा तब तक आप उलझे रहेंगे इस क्वेश्चन में। आइडेंटिफाई कैसे होगा कि ये सब्स्टिट्यूशन का क्वेश्चन है, और जितनी जल्दी आप आइडेंटिफाई कर पाओगे उतना बेहतर कर पाओगे। अब जरा समझो, यहां पे देखना in a certain code language Mayank is, अब मयंक के अल्फाबेट्स को देखो, फिर रैंक के अल्फाबेट्स को देखो, काफी कुछ मैच करता हुआ आपको मिलेगा। फिर देखिए करण जो है ना, जो करण पूछा गया है, इसका कोड पूछा गया, आप देखोगे कि पहले और दूसरे अल्फाबेट वर्ड के अल्फाबेट से ही निकालकर करण बनाया गया होगा, तभी आपको दिमाग में क्लिक हो जाना चाहिए कि नहीं ये तो सब्स्टिट्यूशन का क्वेश्चन है। और जैसे ये क्लिक होता है आप सीधे समझ जाओ, यहां पे लिखा क्या हुआ है, मयंक, मयंक लिखा हुआ है ना, और इसके लिए कोड क्या रखा है इन्होंने, one seven five seven three four ये रखा हुआ है। और फिर देखिए रैंक, अब देखो ए एन के, ये तो रैंक में भी कॉमन है, आप देखिए यहां पे रैंक में भी ए एन के कॉमन है, आर केवल अलग दिख रहा है तो आर का कोड दो केवल अलग दिख रहा है, इसका मतलब हम यहां पे लिख लेंगे आर और इसके नीचे लिख लेंगे टू। अब सारे अल्फाबेट जितने भी दोनों वर्ड से मिल रहे हैं वो और उनके जो सब्स्टिट्यूशंस हैं वो हमने एक जगह पे लिख लिए। अब इससे हमें बनाना क्या है, हमें बनाना है करण, है ना, और इसका कोड बनाना है। अब देखो के कहां से मिलेगा, आपको दिख रहा है के यहां पे है फोर, फिर देखिए ए का है क्या सेवन, दोनों ही जगह पे ए है और इसका सेवन है। फिर आर का देखिए हम लोग, आर यहां से मिला था हमें रैंक वाले से, और इसका हमने क्या निकाला था, टू निकाला था। फिर ए का अगेन सेवन, और एन का देखें तो ये क्या लिखा हुआ है, थ्री लिखा हुआ है, इसका मतलब four seven two seven three, और ये ऑप्शन नंबर थ्री में आपको दिख रहा होगा four seven two seven three. अब अगर कहीं ऐसे क्वेश्चन में उलझ गए ना तो ये पूरा समय खा जाएगा आपका, इसलिए थोड़ा ध्यान रखना जिन बातों को हमने बताया है, और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस को प्रैक्टिस भी करेंगे। अब आगे बढ़ते एक और क्वेश्चन आपके सामने लेके आते हैं इसी से रिलेटेड। यहां पे नंबर के साथ साथ कुछ सिंबल्स को भी रखा गया और ये इजीली स्पॉट हो जाता है। ये तो बहुत इजीली स्पॉट हो जाएगा कि गेस लिखा हुआ at the rate seven dollar two, Snip is written dollar five nine hash. तो सिंग का कोड आपको बताएँगे, बहुत इजीली स्पॉट हो जाएगा कि यह सब्स्टिट्यूशन का क्वेश्चन है। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ, गेस्ट है ना, और इसके लिए क्या लिखा हुआ, G U S T at the rate seven dollar और टू लिखा हुआ है। फिर हम लोग देखें स्निप, अब स्निप जो वर्ड लिखा हुआ है S N I P, snip word में सभी अल्फाबेट जो है एस एन आई पी बिल्कुल नए हैं, सारे के सारे गेस्ट में कहीं पे नहीं था। और इसके लिए क्या लिखा हुआ है, डॉलर फाइव नाइन और हैश। अब आप देखो एस जो है वो इन दोनों में कॉमन था, बाकी सारा का सारा अलग है। एस कॉमन है तो उसके लिए डॉलर रखा हुआ है। अब आपको क्वेश्चन जो पूछा गया सिंग का पूछा गया। अब आपको अगर S I N G Singh निकालना है ना, तो एस का आपको यहाँ से मिल रहा है, that is what dollar. S का क्या मिल रहा है, डॉलर मिल रहा है। अब I N G का देख लेंगे, आई का यहाँ से भी देखो क्या लिख रहा है, आई का कोड क्या दिख रहा है, नाइन दिख रहा है। फिर देखिए एन का कोड क्या दिख रहा है, एन का यहाँ से मिल रहा है क्या है, फाइव है। और फिर हम देखिए जी का कोड, तो जी का पहले अल्फाबेट से मिल रहा है, पहले वर्ड से मिल रहा है, और पहले वर्ड में जी का कोड क्या रखा हुआ है, एट द रेट रखा हुआ है। इसका मतलब dollar nine five at the rate. अब dollar nine five at the rate हमारे ऑप्शन नंबर वन में रखा हुआ है, इट मींस जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो पहला ऑप्शन हो जाएगा। और ये बहुत सिंपल था स्पॉट करना। अब आगे बढ़ेंगे कुछ और सब्स्टिट्यूशन के, इससे भी ऊपर लेवल के क्वेश्चन जो हमारे एग्जाम में बन सकते हैं वो देख लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे इस क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, if Ram is bad written as सोमाजू, फिर लिखा हुआ bad boys fall fail, bad boys fail is written as मालूसा, then what will represent bad. Bad को कौन प्रदर्शित करेगा? अब जरा हिंदी में देखते हैं। कह रहे राम इज बैड, इसको लिखा जाता है कैसे, सो माजू। फिर लिखा गया bad boys fail, F A I L है वो, चूँकि फॉन्ट ऐसा है आपको डबल एल दिख रहा होगा। बॉय बैड बॉयज फेल मालूसा के रूप में लिखा गया, तो उसी कोड भाषा में बैड को कैसे प्रदर्शित करेगा। आप हमेशा ध्यान रखना ऐसा क्वेश्चन जो है वो सब्स्टिट्यूशन का आपको देखने को मिलेगा और ये वन लाइन क्वेश्चन होता है, स्पॉट कर लेना चाहिए देखते ही। और कैसे होगा, देखो राम इज बैड, अब इसमें जो पहला स्टेटमेंट है और जो दूसरा स्टेटमेंट लिखा हुआ है, दूसरा स्टेटमेंट क्या है, बैड बॉयज फेल, ये दोनों ही स्टेटमेंट में आप देखो कॉमन कौन सा वर्ड है। आप कॉमन वर्ड देखें तो बैड कॉमन है, और बैड कॉमन है, इसका मतलब बैड का जो सब्स्टिट्यूशन होगा वो भी कॉमन होगा। जैसे राम इज बैड में ये तीनों किसी को प्रदर्शित करते होंगे, चाहे राम को ये सो एस ओ प्रदर्शित करता होगा या इसको या बैड को। लेकिन पता कैसे चलेगा कि कौन किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? अब देखो बैड कॉमन है तो उसका मतलब उनका जो कोड है, जो उनका सब्स्टिट्यूशन है, वो भी दोनों में ही कॉमन होना चाहिए। तो पहले वाले में सो मा जू लिखा हुआ है और फिर दूसरे वाले मा लू सा, इसका मतलब देखिए कॉमन कौन सा है, एम ए, उसके अलावा और कोई कॉमन नहीं है। तो सीधी सी बात है, बैड का जो कोड बनेगा या सब्स्टिट्यूशन बनेगा वो क्या बनेगा, एम ए बनेगा। तो third option will be the correct one. इतनी बात समझ में आई। अब जरा ऐसे क्वेश्चन पे चलते हैं जहाँ डायरेक्टली स्पॉट नहीं कर सकते। जैसे ये क्वेश्चन आपके सामने है, she is a girl written as सा ला कू जू, गर्ल इज ब्यूटीफुल लिखा हुआ है कू लू सा। अब ध्यान देना, इसमें पूछा गया then what will represent girl in that code language. उस कूट भाषा में गर्ल को कौन प्रदर्शित करेगा, मतलब गर्ल का सब्स्टिट्यूशन क्या होगा। अब जरा समझना, यहाँ पे इन दोनों में ही शी इज अ गर्ल, यहाँ देखिए, और अगला देखिए जो है गर्ल इज ब्यूटीफुल कू लू सा। इन दोनों में कॉमन कौन कौन सा है, एक तो गर्ल कॉमन है और एक इज कॉमन है, दो कॉमन है। कौन कौन से कॉमन है, एक गर्ल और एक कौन सा कॉमन है, इज। अब इन दोनों के लिए सब्स्टिट्यूशन भी दोनों में ही कॉमन होना चाहिए। और सब्स्टिट्यूशन की तरफ अगर हम लोग जाएँ तो एक तो दिख रहा होगा सा, एस ए, ये यहाँ पे दिख रहा है इस वाले में, और इस वाले सब्स्टिट्यूशन में एस ए यहाँ पे दिख रहा है, और स के अलावा के यू कु, कु भी जो है दोनों में कॉमन दिख रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि अब या तो स और कु ये दोनों जो है गर्ल और इज में से किसी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। सा हो सकता है गर्ल को रिप्रेजेंट कर रहा हो या हो सकता है कु गर्ल को रिप्रेजेंट कर रहा हो, ऐसे ही सा हो सकता है इज को रिप्रेजेंट कर रहा हो या फिर हो सकता है कु इज को रिप्रेजेंट कर रहा हो। तो अब जब सवाल आपसे पूछा गया गर्ल को कौन रिप्रेजेंट करता है, तो हमारा डाउट अभी बना हुआ है, तो हमारा आंसर जाना चाहिए आइदर सा और कु, क्योंकि दोनों में से हमारा क्लियर नहीं है। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो ये तो रहा हमारा जो जिस कोडिंग डिकोडिंग के बारे में हम लोग बात कर रहे थे। आप देख सकते हैं यहाँ पे जितने भी, अ, कोडिंग के क्वेश्चन हम लोगों ने किए हैं उनमें सबसे इजी जो है वो सब्स्टिट्यूशन कोडिंग ही रहा है। क्लियर?
अब आगे बढ़ेंगे और अगले टॉपिक पे आएंगे, फिर आपसे मिलेंगे। तो तब तक के लिए इतना ही। आप हमारे साथ ऐसे ही जुड़े रहिए और पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। इस क्वेश्चन जो थे वो बहुत सिंपल क्वेश्चन थे, क्योंकि आपके एग्जाम में इसी लेवल, एसएससी एग्जाम में इसी लेवल के क्वेश्चन मिलते हैं, तो ये उस लेवल के क्वेश्चन आपके सामने रखे गए। तो आज के लिए बस इतना ही। Stay tuned with us. Thank you so much for watching this video. Thank you so much for connecting with us. Thank you.